My dear friends, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग देखते हैं mircera injection के बारे में। इसका फुल फॉर्म होता है methoxy polyethylene glycol epoetin beta. तो लगभग हर किडनी मरीज़ में हम लोग Erythropoietin Stimulating Agents का इंजेक्शन देते ही देते हैं ताकि उसका हम Anemia करेक्ट कर सकें। और आपको पता ही है कि हेल्दी किडनी एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन अपने आप बनाती है, लेकिन जब किडनी डैमेज हो जाती है तो फिर किडनी इस एरिथ्रोपोइटिन को नहीं बना पाती है। और किडनी मरीज़ में Anemia का मेन कारण यही है कि एरिथ्रोपोइटिन का ना बनना। तो ये जो mircera है ये लगभग नेचुरल एरिथ्रोपोइटिन की तरह काम करता है और रेड ब्लड सेल्स को स्टिमुलेट करता है ताकि Anemia को करेक्ट किया जा सके। काफ़ी महंगा इंजेक्शन है ये, काफ़ी अच्छा भी होता है, पैकिंग भी इसकी अच्छी है। इसमें नीडल और सिरिंज वो अलग-अलग रखते हैं ये लोग, और सिरिंज के ऊपर एक प्रोटेक्टिव कैप होती है रबर की। तो जब आपको इंजेक्शन लगाना होता है तो नीडल को और सिरिंज को आपस में पहले अटैच करना होता है। तो अटैच करने के लिए रबर को केयरफुली जो है वो हटाना पड़ता है, और हटाने के बाद आप सिरिंज को इसमें अटैच कर सकते हैं। अटैच करने के बाद आपका जो भी प्रीफर साइट है लगाने का, यानी अगर आपको आईवी देना है या सबक्यूटेनियस देना है तो आप उसको जहाँ भी देना हो आपको, तो उस, उस पार्ट को, उस हिस्से को अच्छे से क्लीन कर लेंगे और क्लीन करने के बाद आप इंजेक्शन्स को वहाँ पर इंजेक्ट कर देंगे। लगाने का तरीका वही है जैसे आप नॉर्मल Erythropoietin injection लगाते हैं या darbepoetin injection लगाते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से लगाते हैं। बस इसमें स्प्रिंग होती है, तो जब आप प्लंजर को पुश करते हैं तो फिर सिरिंज अपने आप बिल्कुल ऊपर की तरफ चली जाती है, यानी फिर दोबारा से किसी को आप उसको प्रिक नहीं कर सकते हैं। ये इसमें सेफ्टी है बस।